आज ना बिल्कुल इंस्टेंट तरीके से मैं आप लोगों को popsicle बनाना बताऊंगी। मतलब एकदम इजी है तो आप लोग भी ट्राई ज़रूर करना। मैंने भी किया था ना तो मुझे भी बहुत अच्छा रिजल्ट आया था। तो ये वाइटल सेट का जो पाउडर आता है ना वो मैंने एक पानी में अच्छे से उसको मिला लिया है। और फिर क्या आपने ये ना Orange flavour के मेंटोस ले लिए थे, उसे छोटे छोटे कट करके अपने मोल्ड में ट्रांसफ़र कर दिए और अपना वो मिक्सचर ट्रांसफ़र करके इसे रेफ्रिजरेट कर दिया था वही सात आठ घंटे के लिए। और ये बहुत अच्छे से रेफ्रिजरेट होने के बाद इतनी अच्छी मतलब एकदम मैंगो फ्लेवर की popsicle लग रही थी, मतलब बिना मैंगो की तो ज़रूरत ही नहीं हुई कुछ। तो ऐसी रेसिपी ट्राई ज़रूर करना है, ठीक है। और मतलब ये बहुत बहुत अच्छी लगी थी उस वक्त जब मैंने बनाया हुआ था तो सबने बहुत शौक़ से इसे खाया था। और फिर दूसरी popsicle देख लेते हैं। यहाँ मैंने ना पल्स की popsicle बनाई है जिसके साथ मैंने Sprite का यूज़ करा है। मतलब पल्स को यार मिक्सर में मत करना, बहुत ज़्यादा हो जाएगी, ऐसी पैकेट में उसके चूरा चूरा कर लेना, बहुत ईजीली हो जाती है। फिर सारी पल्स को ऐसे ये बेलन के पीछे से ऐसे कूट करके अपने मोल्ड में ट्रांसफ़र कर लेना और ना ये Sprite डाल के उसे रेफ्रिजरेट कर लेना, सात आठ घंटे के लिए कर देना, रिज़ल्ट बिल्कुल परफेक्ट आता है। मतलब एकदम हाई फ्लेम पे फ्रिज रखना, वरना लो टेम्परेचर कर दो, हाई फ्लेम बोल रही हूँ। और उसके बाद इसको रेफ्रिजरेट कर दो, मिक्स कर देना फोक से। मैंने ना मोल्ड में ही मिक्स कर दिया था क्योंकि बाहर तो किया नहीं था ना ऐड, इसी वजह से ज़्यादा शेक नहीं करना वरना ये Sprite की वजह से उड़ जाएगी। फिर क्या चाहो तो दो मिनट ऐसे ही रख दो या फिर पानी में करके निकाल लो क्योंकि जल्दी है तो। पता है ये जो टॉफ़ीज़ हम लोग डालते हैं ना उसकी वजह से एकदम jelly का जैसा फ्लेवर आता है और पूरी popsicle में वैसा फ्लेवर रहता है एकदम नॉर्मल सा, तो बहुत अच्छी लगती है, इसे भी ट्राई ज़रूर करना। और फिर यहाँ दूसरी मैंने ट्राई करी थी ये Juzt jelly की। तो मैंने क्या करा यहाँ पे मोल्ड ले लिया, उसमें सारे Juzt jelly भर दिए और ना ये चुपा चुप्स थे उसे भी डाल दिए। ये Juzt jelly ना वो gummy bears वाले थे और ये बहुत टेस्टी लगते हैं मेरे वहाँ सबको, तो मैंने कहा चलो ट्राई करते हैं। और फिर क्या थम्स अप आई हुई थी उसे डाल के और इसे भी रेफ्रिजरेट कर दिया। इसका भी रिज़ल्ट बहुत बहुत अच्छा आया था। मतलब आप लिटरली इसे ट्राई ज़रूर करना, बहुत इजी और झटपट एकदम जल्दी से आसानी से बन जाती है। फिर क्या इसे डीमोल्ड करा मैंने, पता है पता नहीं कैसे ये शायद थम्स अप थी ना तो पीछे से थोड़ा सा मेरा शेक होके गिर गई थी। शेक मत करना यार वरना ये थम्स अप की वजह से ना मतलब सोडा रहता है ना तो वो गिर जाती है, मतलब उसमें वॉल्केनो फूट जाता है। बाकी इसे खा के देखना, बना के देखना, बहुत अच्छी बनी थी। और फिर ये Mangomax की मैंने ट्राई करी थी। अगर मैंगो फ्लेवर का मन हो तो मतलब यार आम का सीज़न तो गया, तो आप लोग इसे ट्राई कर सकते हो। Mangomax की कोई भी candy ले लो। मैंने थोड़ी सी शुगर ही ऐड करी है इस बार ना, मैंने वाटर में ट्राई करा, मतलब Sprite तो यार हमेशा तो नहीं होता घर पे, तो मैंने इसमें ट्राई करी। मैंने इसको पहले माइक्रोवेव में रख देना या फिर गर्म कर लेना गैस पे, इसको पूरा लो फ्लेम तक, मतलब पूरी मेल्ट हो जाए जब तक। और फिर क्या उसे अपने मोल्ड में ट्रांसफ़र करके इसे रेफ्रिजरेट कर देना सात आठ घंटे के लिए। और इसका भी रिज़ल्ट बहुत अच्छा था। मतलब इसमें ना ऊपर की तरफ वो jelly टाइप इसलिए आता है क्योंकि हम लोग वो जो एक्स्ट्रा पीसेस डाल देते हैं ना ऊपर से मोल्ड में। तो लाइक ज़रूर करना, बाय।